बिस्वाइब रहा है मैं आज श्पेशल टाइप के चावल और मुर्गी बनाने जा रहा हूं यहां पे रूस दज्जाज कहते हैं मुर्गी और चावल को वहीं मुर्गी चावल लेकिन डिफरेंट टाइप और डिफरेंट स्टाइल में हम इन चाइनिज खाने को और पाकिस् क enam कि मैंने इस वैज टेबलट को इस वैजशटेबलो को एक सेटी देके कुकसा निकाल दिया और इस निज एक आ पतंभी और ने आसं के लिर और मेरा वरत्तन में मैंने चिकन को तब की आग नज मसाल कहने हैं चाइए भरी रालेें क्वाव मसाल ह्मंहाइए चाहिए नियाम चाहिए नहीं आपना पर बनांका क्वाव क पड़ती एडUNG मुर्गी है जरजाज है एक वुदी मुर्गी है तो इसको बढ़ करके मैंने साइड में रग गिया है अब मैं जो उसका सूप निकला दा को मैंने सुका दिया है और उसको सुकाने के बाद एस आपने इस बतन में उस सूप को दाल दिया है के लिए प bizi इन्थे कर्ण इनकर लए तु saute कर लिया और इसको सूप के इंदर जो मसाला जा था वह नीचे रहने दिया उसमें में धर्दे कारंड बिला दिया ताकि झावलों में धर्दे का र सी हो जा जाए और सूप के साथ उसे सूप के मसाली के साथ चावलों में सहँ सबस्ते सबस्ते अगर हम इस पूल के सबस्ते पूल की काबली जानान लटे सबस्तुन जर्णे पाबला जाता है वह घए आपने एक कुकर्ट के अंदर उसको निथार दी एग्ञार दी जामनोंые कोई की चीज़ फिल हाल नहींद जैलिए और अभी आपके सामने में चीज़ दालूंगा और इसमें ये खाली सूप का जो थोड़ा था सूप है इसमें जी सबजी और ये दालूंगा दोनों चीज़ों को मिलांगा जाद रहे मैंने चामनों को सिर्फ एक सिटी दी है और इनको शूप को सुपा के उसका जो सूप है उसको मैंने सुपा दिया और उसमें मैं मिक्स कर रह हूं उसमें थोड़ा सा मसाला चिकन का पाड़े पहले से पड़ा उवा है जिसमें इड़ि की थी उसके अंदर मैं फिसके अंदर ना मसाले यह उसके अंदर नमक था इसलिए चावलों में नमक भी नी डाला और सिर्फ तरदए गरंग डाला और उस सूप के अंदर मैंने इन चावलों को मिला दिया अब मैं इनको दालने के बाद मैं इसके अंदर वेजटेबल का एसाफ़ पर जोगा वेजटेबल चैनीज चावलों में पड़ते हैं और हम जो है इस चावलों में जुद। इसका जो मेर्या है आप नाम रखें इन चावलों में वेज़टेबल डालेंगे तके बचली जो फशेवाली खाते नहीं थो उनको मिक्स करने से बचली वेज़टेबल का विस्तमाल हो जायगा sih मैं खाली उसका जो है पानी बानी इस पत्ते यह दाल दिए और टमाटर काटके एक यहादा यह दालूंगा यह मैंने वेज़िटेबल दाल दिये मैं आपको नई टेक्निक बता रहा हूं कि बच्चों को सब्जी किस तरह खिलाए जाए बच्चों का इंटरस्ट कैसा प्यादा किया जाए और यह अगवानी चावल और बुखारी चावल और चाइनिज चावल इन तिरों की तरकी बे वो मिला के एक नए किसम के चावल चूला में ने आउन कर दिया है और पानी क्यूंके इसमें अभी है दम के लिए मैं हमें पानी की दोर्ट नी पड़ेगी यह मैं दानूगा चावलों को मैं चावलों के बतन को अच्छी तरह मैं साफ कर दूं सूकर में एक दाना भी ने रहने चाहिए रसले पासर संथ रिस्क के हर दाने की घजर किया करते थे और जब आप खाना पकाएं तो वरीगों का पड़ोसियों का मजदूरों का सब का खयाल करें और सब को खिलाएं यहां तो जो मिलते हैं जुकानदार वगरा है हमारे हमारा सर्वंट है आजकर उसको मैं आने के लिए बना कर दिया है इस डीजीज की वएब से वह वह बंगाली उसको हमसे देते ते इस तरह जिर्ट की मदद हो सकती है यह करना चाहिए और हम करेंगे और हम मुसल्मान हैं हम हर एक की मदद चा और मेरी टिकन इसके ओपर त्यार है जो टिकन मैं आफिर में इसके ओपर रखूंगा फिलाल में इसको दम दगने के लिए इसके उपर मैं डगना देदी ताकि ये दम हो जाए जबदद बनेंगे इन्शाला अब इसमें जो चीजें हमें दालनी होगी अगर है तो नहीं है तो कोई मसला नहीं है फूर इसे चार दाने पांच दाने हम इसके उपर काली मिश्के दाल देए दो तिन दाने हम इसके उपर दम के अंदर दम के अंदर ये हो जाएगा इसकी फिर्बू आ जाएगी और दो तिन दाने इसमें हमने लॉंग लाल दिये इलाइजी का पारडर थोड़ा सा इलाइची इलाइची को हमेशा मैं पिसके या दबा के कुछ तोड़के दालता हूं मैं इसको लाइची को भी घुला मेंने कम कर दिया क्यों कि तेज लिख अधर में नहीं डि मेरा कैले नमक की कमी नहीं होगी क्योंकि प्रभॉ के जुम ऐनागने इसके अंदर दाल दिया, यह इलची अनल दी चाहे तो आप आप कहेंगे हुए तो पकाय है नहीं मुझझा करते हैं नहीं है यी समयर मेंने नियुकंगुशनी Tribalॵ बनाते हैं और मैंने कलकेश में पेस नहीं बनाया था बलके उनको मैंने कि मूटा मूटा कुटा कबाब का मसाला चिकन को इस्टी बनाने उसके मसाले में मोटी मोटी एदर कलेसी चाहिए होता है उसमें अज़क लखन माशायला तबारक अला जबद दस्ट बन के साथ हमारा तेस खाना तयार हो जाएगा अब इसमें अगल सके तो जालचीनी तत्सक्ड़ा भी जाल देते हैं कि दालचीनी मैंने लिए में गोचल में दालचीनी में त्यृत थोड़ासा तुखड़े हमने दालचीनी यह दाल दिया यह पर अच्छीजत्त करें। तेज़ पाद भी दाल दिया और लॉंगे भी दाल दी और खुटबू के लिए तमाम चीज़े दाल दी आप चाहें तो थोड़ा सा इस पे उपर अपना पिर्यानी मसाला थोड़ा सा दरा सा मूंको लगे इतना मैं दाल के दिखा ज़ता हूं इसके बृबुरा दे ताके इसम दाल देंगे वैसे तो जबरत नहीं है लेकिन फिर भी आपको दिखाने के लिए तो दिखाने के लिए तो दोड़ा सा इसमें बटर या ओई यह दाल देंगे वैसे तो जबरत नहीं है लेकिन फिर भी आपको दिखाने के लिए में तोड़ना साथ में तयाकर हमारे चावल चुपके नहीं यह मैंने ऑंडीया तके हमाडे चुपके नहीं तो इसके रिखना देगा और अधकना देनी के वाठ यह दम होंगी है कि मैं फिल्हाल रखने को उल्टा रख रहा हूं फिर इसको पल्टूंगा इस वे मैंने बर्तन रख के आपको दिखाना है और इसके उपर मैं वेजी तैयार की वी जबा 10 किसम की चिकन ये बॉइल चिकन है जिसका पानी मैंने सुका दिया ये जाल दूँगा ये रख कि इसको मैं अलग करम कर लूँगा और नीचे के चामलों को दम होने के बाद ट्रे में निकालने के बाद ऊपर से चिकन रखूंगा इस तरह ये रुस दर्जाज अपने स्टाइल में अपने स्टाइल में वेजिटेबल के साथ त्यार हो जाएंगे अमीद है आप समझ के हो पिर से दभवत दोरा देता हूं मैंने कोकर के बरतन में और इसमें पानी फूल और उसको बॉयल हो नीजिए अगर खुले बरतन वकार है तो आपको बीस मिन से Or जरब ने के बाद इसको निकाल दीजिए उसका सीरफ को सुकाईए और सीरफ चामलों में इस्तेमाल किया है और वेजटेबल को अलग दालीए है वेजटेबल को अलग से मिला देंगे और आप जैसा में खला चाहिए इसमें दाल दीगे मैं जर्वासा इसके भटने को सीधा कर माट के लगा दो लगना गरम हो गया है वहूंक पकड़ के इसको पनट देता हूं तो कि पानी आना शुरू हो गया चामदों पर यह हमने के तुम्हें आप समझ गाओंगे पंदेफ वहूंगे बहुत तस्री बनेगा यह खाना इसको पजह चिकन रखे बड़ी खुबसुरत लगेगी और बच्चे नोच के खाएंगे इसके अंदर के वेजिटेबल भी खाएंगे मुझे दौह में याद रखें मैंने शॉर्ट कट में आपको दिखाया है मैं बहुत डिटेल में आपको भी दिखा रखता उसमें टाइम बहुत चाहिए और बहुत सारी कारविये करनी पड़ती है इन्शालला आप भी बनाएंगे और मैं इसकी इन्शालला रसीपी अपनी दूंगा